नमस्कार, मैं गणेश मौर्य, आप देख रहे हैं न्यूज़ नाइन नेटवर्क। इस वक्त मैं बनारसी ज्वेलर्स बन, माफ़ कीजिएगा, बनारसी ज्वेलर्स नहीं, एसपी ज्वेलर्स, जिस दुकानदार ने चोरी और मक्कारी से अपनी इबारत खड़ी की है पूरी, और इसी दुकान पे हजारों कस्टमर ऐसे हैं जिसको चूना लगाया गया, और जब खबरें प्रकाशित होती हैं तो इसने अपने बनारसी ज्वेलर्स के नाम से जो प्रसिद्ध दुकान थी वो एसपी ज्वेलर्स रख दिया, क्योंकि मार्केट के कई प्रतिष्ठित दुकानदारों ने ये चीज़ कहा है कि दुकान पे किस तरह की गोल्ड के नाम पे पीतल दे दिया जाता है, इस दुकान पे सोना नहीं दिया जाता है। सोने की गुणवत्ता जो रहती है उस पे भी इनकी मक्कारी ये होती है कि 10 परसेंट का सोना दे के उनसे नब्बे और बानवे परसेंट का दाम लिया जाता है। इस तरह की सारी चीज़ें हैं। कई यहाँ तक कि अगल बगल के पड़ोसियों भी इसका शिकार हो चुके हैं। जब कस्टमर कोई आता है तो कस्टमर की सेवा भगत में किस तरह मिल्क केक से लेकर ठंडा कोल्ड ड्रिंक सारी सारी व्यवस्था लग जाती है, लेकिन किस तरह दुकानदार दुकानदार किस तरह उनकी जेब काट लेता है और उनको पता भी नहीं चलता है। इसी तरह के पूरे मार्केट में इस तरह की चर्चा है कि बनारसी ज्वेलर्स ने 10 साल पहले जो इसकी ये थी, एक छोटी सी दुकान थी, मिठाई की दुकान थी, लेकिन मिठाई की दुकान से आज ये करोड़पति बन चुका है, क्योंकि इसी तरह का इनका धंधा लगातार चलता रह रहा है और पुलिस प्रशासन इस पर कोई ठोस कार्रवाई नहीं करती है, क्योंकि पुलिस प्रशासन पे जाने के बाद मामले को रफा दफा कर दिया जाता है और जो पीड़ित होता है वो पीड़ित दर बदर की इसी तरह की ठोकरें खाते रहता है। काम करता है।
सर, ये बाज़ार से जैसे सामान ले जाता था लोगों से, तो उस बात की हमें जानकारी नहीं हो पाई कि लोगों को ये चूना लगा चुका है। ये मेरे के यहाँ आया एक बार, मुझसे सामान ले गया, लेन देन सही करता था, लेकिन बीच में जैसे ये कई बार सामान मुझसे ज़्यादा ज़्यादा बेच लिया इसने। एक ही दिन में इसने कई बार सामान बेच लिया। उसने उसके बाद उसने कहा कि ऐसा हिसाब मेरा जो है फंस गया है, मैं आपको हिसाब जो है एक दो दिन में करा दूँगा। उसके बाद मैंने इससे बार बार इससे अपने सोने के लिए तगादा किया, तो इसने ये कहा कि ऐसा है आपके सोने में परसेंटेज कम बैठा है। तो मैंने कहा भैया मैंने कहीं से ला के तुमको सामान दिया है, ऐसा तो है नहीं। तो उसने कहा भैया कम बैठा है, मैं आपको हिसाब दे नहीं पाऊँगा। मैंने कहा भैया जो कम बैठा है तुम उतना ही परसेंटेज काट के मेरा हिसाब दे दो। तो ये बोलने लगा कि अगर मैं परसेंटेज काट के बात करूँ तो सौ दो सौ ग्राम तो मेरा आपके ऊपर निकलेगा, आप मुझको दीजिए। यही बात है।
अच्छा, उल्टा आपको ही कह दिया।
उल्टा हमको कह दिया। उसके उसके बाद ये जब मैंने हिसाब के लिए उसको फोर्स किया तो उसने कहा कि आइए आपका हिसाब हम गाटर पे कर दें। मारने की उसकी मंशा थी कि इनको जो है मार डालें हम।
आ, मैंने सुना है कि कई व्यापारियों ने बताया है मुझे कि इस तरह की जो दुकान है यहाँ पे लोगों को चूना लगाया जा रहा है, ठगी का मामला है, इस पे अंकुश लगे और ये दुकान बंद होनी चाहिए।
हाँ, बंद होनी चाहिए बिल्कुल।
क्योंकि इसने मुझे, मुझसे सामान लेकर के मेरा बाकी कर दिया। एक बाज़ार में धर्मेंद्र उपेंद्र सेठ उनका बाकी कर दिया, एक गोविंद सेठ उनका बाकी कर दिया और एक राजेंद्र जायसवाल हैं हमारी रुई वाली गली में, उनका बाकी कर दिया और एक मृत्युंजय बंगाली हैं, उनको भी इसने जो है एक फर्जी चेक दिया हुआ है, उन्होंने उसके ऊपर मुकदमा किया हुआ है।
अच्छा, बीच में अभी आपने एक खबर देखी होगी जी, एक डॉक्टर साहब थे, डॉक्टर से भी साढ़े सात लाख रुपए का सोने के बदले में इन्होंने पूरा चल दे दिया। जब मुथूट फाइनेंस में वो रखने के लिए गए तो पता चला कि ये पूरा उनको बैठा लिया गया है, तो पता सारा जेवर उसने रख लिया, कहा लाइए हम पैसा दे देते हैं आपको, और उसके बाद पैसा भी नहीं दिया।
रखने रखने गए हाँ हाँ हाँ।
इस तरह की सारी चीज़ें दी।
हाँ ये हमने ये हमने सुना हुआ था कि उसमें उसने पंद्रह या बीस परसेंट का सोना दे दिया था। डॉक्टर साहब ने जब काफ़ी कार्रवाई की तो उसके बाद उसने जो भी जो भी निपटारा उसमें हुआ हो।
नहीं, कोई निपटारा नहीं हो पाया, मुकदमा उस पर दर्ज हुआ।
अच्छा तो सर ऐसे मुकदमा चला करेगा, क्या मतलब होगा?
ये होनी चाहिए कि
इसका दुकान बंद होना चाहिए, इस पर अंकुश लगना चाहिए।
क्योंकि यहाँ के जितने भी स्वर्ण व्यापारी हैं, प्रतिष्ठित जो भी दुकानदार हैं, सब यही कहते हैं कि ऐसी दुकानों को बंद होना चाहिए, क्योंकि ग्राहक का विश्वास टूट जा रहा है स्वर्ण व्यापारियों पर।
टूट टूट जाएगा ही। भाई हम जो है पचहत्तर परसेंट बाईस कैरेट बेच रहे हैं तो भाई तुम पंद्रह परसेंट बेच रहे हो, उस पर मोहर तुम पचहत्तर परसेंट का लगा रहे हो, यानी इक्यानवे साठ का तुम मोहर लगा रहे हो तो व्यापारियों का तो विश्वास टूट ही जाएगा। लोग चोर समझेंगे सोनार बिरादरी को। इसी इसीलिए तो टाइटन और तमाम कंपनियां जो हैं अब ज़्यादा लोगों को विश्वास कर रही हैं।
अच्छा, इनके बगल जो
गोविंद प्रसाद सराफ।
क्या मामला हुआ, जैसे बनारसी ज्वेलर्स जो था और उन्होंने अपना नाम भी चेंज कर लिया, एस के ज्वेलर्स कर दिया, तो किस तरह की चीज़ें, क्योंकि मार्केट में जितने व्यापारी हैं अधिकतर व्यापारी यही कहते हैं, कहते हैं ऐसी शॉप को बंद होनी चाहिए, क्योंकि व्यापारियों से लेकर कस्टमरों तक को लंबा चूना लगाया जाता है, सोने के बदले में उनको आर्टिफिशियल ज्वेलरी दे दिया जाता है।
जी जी। अरे भाई हमसे थोड़ा सामान ले गया, चैन उन ले गया और लिया दिया ही नहीं, कहीं गिर गया और आज देंगे कल देंगे परसों देंगे, अभी तक दिया ही नहीं।
अच्छा, जब मांगने जाते हैं तो फिर क्या कहता है?
और वो झगड़ा करता है, नहीं है तो हम देंगे। हाँ इस समय हमारे पास है नहीं, जब होगा देंगे। हाँ यही कर रहा है।
अच्छा, पुलिस में शिकायत की गई?
लगभग आप मान के चलिए कि तीन चार साल लगभग।
पैसा मांगने पे क्या कहता है?
मांगने पे कहता है देंगे, दे देंगे, हो जाएगा, दे देंगे, करवा देंगे, यही कह रहा है।
पुलिस में कंप्लेन की गई थी इसके खिलाफ?
नहीं, पुलिस में कंप्लेन नहीं किए, कह रहा है दे देंगे, दे देंगे, आज बयान लगाया हुआ है, मगर तीन चार साल से केवल दौड़ा ही रहा है हमको।
अच्छा, व्यापारियों की मांग है कि इस तरह की शॉप बंद होनी चाहिए, क्योंकि कस्टमरों को भी सोने के बदले में आर्टिफिशियल पीतल दे दिया जा रहा है।
हाँ हाँ यही सही है भैया जी, आर्टिफिशियल ही बेच रहा है वो, कम परसेंटेज का बेच रहा है, उसमें व्यापारी वर्ग जो है परेशान हो रहे हैं, डिस्टर्ब हो रहे हैं, दिक्कत हो रहा है काफ़ी कस्टमर को भी, व्यापारियों को भी।
और अगर कोई विश्वास पे ले लिया, अगर किसी का रेहन भी रख गया, फिर एक जहां इन्होंने घर बनाया है वहां पे भी कई लाखों का जेवर उन लोगों ने शादी में लिया, इस तरह का किया इनका धंधा। पुलिस पे कार्रवाई, शिकायती पत्र देने के बावजूद भी कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो पाई।
कोई ठोस कार्रवाई सर नहीं होने, होने पाई, क्योंकि हम तमाम इसकी बातें सुन के या ना वसूल पाने के कारण या मारपीट भी दिया, उसके बाद भी जो है कोई फ़ायदा नहीं मिल पाया।
बस यही है कि दुकान बंद होनी चाहिए।
भाई हम हम पुलिस महकमे में क्या करेंगे? भाई हमारा गया हम कितना दे देंगे? बीस हज़ार, तीस हज़ार दे देंगे। वो वो हमारा लेके बैठा है, लाख पचास हज़ार दे देगा, हम क्या कर पाएँगे?
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।